तो गैस इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं मनीन दा बैंक के एक बहुत बड़े चैंपेंशिप मैच के बारे में जो कि हमें देखने को मिलेगा सैथ रॉलेंस वर्सेज एज स्टाइल्स के वीच उनिवर्सल चैंपेंशिप के लिए हम सभी लोग यह जानते कि हमें लग रहा था कि अगर एजे स्टाइल्स रॉपर आ भी जाते हैं तो भी शायद हमें काफी लंबा टाइम का वेट करना पड़ सकता है और इसके बाद ही जाकर हमें ये दो सूपरस्टार आपस में लड़ते वे दिखाई देंगे लेकिन जिस तरह से डवल लोग ने एजे स् के रहा पर आते ही सैथ रॉलेंस वर्सेस एजे स्टाइल्स के बीच उनिवर्सल चैंबर्शिप के लिए मैच को कंफर्म किया सभी फैंस काफी ज्यदा खुश थे और सभी का मानना ही है कि बहुत जल्दी देखने को मिल रहा है और शायद हम लोगों ऐसा एक्सपेक्ट नह हो जाएगी अगर हम बात करें उनके स्किल्स एफर एबलिटी या फिरो किस सुपस्टार को हरा सकता है अगर हम इस बारे में बात करें लेकिन शाहिद हो सकता है यहां पर बहुत बड़ा में ऐसा सर्परास दे दे जिसके चलते दोनों सूपस्टार को समेस के रिजल्ट से ज्यादा कोई फर्क पड़ेगा नहीं और इस मैच को डवलोवली और आगे तक लेकर जा सकती है क्योंकि जो काम डवलोवली इस मैच पर करेगी वह बहुती बड़ा में सर्प्राइस देखने को मिल सकता है क्योंकि यहां में बात करना हूं इस मर्बोड़ूर्णन पर लेक्रण करते नियुक्ति बात डेखने लेकर इक्था करता हैं प्र लेक्रणन सब्सक्राइब में अलब 1 लेक्रण फिंवलोवली नहीं चाहें देखने को मिले डेवलोबली इस मैच की एंडिनिक आप लोग कह सकते एक तरह से स्क्रू टाइप करना चाहेगी क्योंकि इसका पहले रिजन में आपको अलड़ी बता चुका हूं कि डेवलोबली यहां पर नहीं एजस स्टाइल स्कोर नहीं सैथ रॉलिंस को भी दिखाना चाहती है तो अकर म हमें इस मैच में बड़ा रोल प्ले करते वे दिखाया दे सकते हैं ब्रॉक लेस्नर दूसरी चीज की बात करें तो यहां पर ध्यान में रखना होगा कि ब्रॉक लेस्ट हो चुके युए से रिटायर मैं आपको बता चुका हूं कि डेना वाइट ने कहा कि ब्रॉक लेस्ट यहां यहां पर उत्ने पैसे नहीं मिल रहे थे मैच में और बात करें तीसरे और बहुती मेजर पॉइंट की जिसके बारे मैंने आपको इस वीडियो के स्टार्ट में बताया और वह ये कि साओधी अरेबे में जो डिबलोबली का इवेंट है वहाँ पर अभी भी ब्रॉक लेस्ट को कोई मैच कंफर्म नहीं है और ये भी ब स्टार्ट मैच सेथ रॉलिंज ब्रॉक लेस्ट इन्यों बहुत ही डिबलोबली के बड़े सूपरस्टार और एक ही मैच में इतनी ज्यादा स्टार पावर होगी तो मैस तो एक काफी ज्यादा इंटरस्टिंग हो गाई तो इस तरह से अगर हम यहाँ पर सारी चीजों को मि इन्युवर्सल चैंपेंशिप के लिए आप कमेंट करके आप लोग मुझे बताना कि इन सभी बातों के बारे में आपके क्या थोट्स है कि आप लोग ब्रॉक लेस्टिंग को देखना चाहेंगे इस मैच में इस मैच में इंटरफेरेंस करते हैं या फिर ट्रिबल थेड मै हुआ हुआ हुआ